मेगर टेस्ट या इंसुलेशन रेजिस्टन्स टेस्ट में हमेशा DC वल्टेज ही क्यों यूस किया जाता है AC वल्टेज क्यों नहीं दिया जाता अगर AC वल्टेज देंगे तो क्या होगा मेगर टेस्ट या इंसुलेशन रेजिस्टन्स टेस्ट में हम मोटर या रांस्मर्मर के वैंडिंग और बोडी के बीच यूज होने वाले इंसुलेशन माटिरियल का रेजिस्टन्स मेजर करते हैं जिसे इंसुलेशन रेजिस्टन्स कहते हैं इसके लिए हम मेगर या इंसुलेशन टेस्टर का यूज करते हैं, जिसमें DC वल्टेज मोटर या ट्रांस्वर्मर की वैंडिंग और बोडि के बीच दिया जाता है, और मेगर या इंसुलेशन टेस्टर हमें इंसुलेशन का रेजिस्टन्स मेजर करके देता है, तो हमारा क्या हम DC वल्टेज की जगह AC दे सकते हैं, तो इसका अंसर है कि इंसुलेशन रेजिस्टन्स टेस्ट में हम AC वल्टेज नहीं दे सकते, क्योंकि मोटर या ट्रांस्वर्मर में बोडि और वैंडिंग के बीच इंसुलेशन होने से मोटर या ट्रांस्वर्मर में केपेसिटन create होता है इस capacitance का अपना capacitive reactance होता है जो की supply frequency पर depend करता है इस तरह insulation में material का resistance और capacitive reactance दोनों हाजिर होंगे पर हमें मेगर test में सिर्फ insulation का insulation resistance चाहिए और जब हम winding और body के बीच DC voltage apply करेंगे तो winding और body के बीच resistive component या impurities से resistive leakage current flow होगा और capacitance DC supply को block करता है और as a open circuit act करता है इसलिए winding और body के बीच कोई भी capacitive leakage current flow नहीं होगा इसलिए मेगर resistive leakage current और test voltage को calculate करके हमें insulation resistance की value measure करके देगा अगर हम मेगर test में AC voltage देंगे तो body और winding के बीच resistive leakage current और capacitive leakage current दोनो flow होगे इसलिए insulation tester से जो हमें value मिलेगी वो value insulation के impedance की होगी यानी insulation के resistance और capacitive reactance का vector summation होगा इसलिए motor या transformer के insulation resistance की exact value measure करने के लिए मेगर test या insulation test में DC voltage का use किया जाता है